नमस्कार आप देख रहे हैं न्यूज उत्तरप्रदेश उत्रकंड और मैं हूँ आपके साथ प्रियाधिकारी स्वागत है आपका हमारे खास शो न्यूज रूम लाइव में जिसमें हम बात करते हैं ग्यारा राज्यों की ग्यारा बड़ी खबरों की सबसे पहले इस वक्त के आपको सबसे बड़ी खबर बता दें कि रिलाइंस ने आज अपनी 42 वी आनुवल जेनरल मीटिंग का आज आयोजन किया जिसमें उन्होंने कई बड़े ऐलान किये साथी साथ असमें मुकेश अंबानी जो उनके चेर्मन और मैनेजिंग डिरेक्टर है रिलाइंस के उन्होंने ये बताया कि 340 मिलियन से ज्यादा कस्टमर्स अब रिलाइंस के हो चुके हैं और साथी साथ उन्होंने कई बड़े ऐलान किये जिसमें हम आपको बता दे कि होम ब्रॉडबैंड सर्विस जियो गीगा फाइबर के साथ अब ग्रहकों को एक जीबी पर सेकेंड की जो है स्पीड ब्रॉडबैंड स्पीड मिल सकेगी साथी साथ लैंड लाइन फोन मिलेगा अल्टरा हाइड देफिनेशन के एंटेइन्मेंट मिलेगा वर्चौल रियालिटी कंटेंड मिल पाएगा मर्टी पार्टी विडियो कॉन्फरेंसिंग आप इससे कर पाएंगे साथी साथ वोईज इन बेंड वर्चौल असिस्टेंस आपको इसमें मिलेगा इंटराक्टिव गेमिंग हो सकेगी होम सिक्यॉरिटी और साथी साथ स्मार्ट होम सोलूशन भी मिल सकेंगे इसी के साथ रिलाइंस ने आपके कई बड़े ऐलान किया और उन्होंने कहा है कि 700 रुपे में ही जियो का गीगा फाइबर यहां पर मिल पाएगा और सालाना प्लान अगर आप इसका लेते हैं तो आपको एक फ्री LED टीवी भी मिलेगा इसी के साथ जियो फाइबर जो है वो पात सितंबर 2019 से ही यह सब कुछ उपलब दो जाएगा और सारी की सारी जो स्कीम्स है यह तब से लागो हो जाएगी अब बात करते हैं 11 राज्यों की 11 बड़ी खबरों की तो जिस पर जादा जानकारी के लिए हमारे साथ मोजूद है पुलकित सबसे पहले शुरुआत करते हैं हम जम्मू कश्मीर की जहां पर अनुछे 370 हटाये जाने के बाद आज बकरीद का मौका है उस पर आज अमन के साथ जम्मू कश्मीर में बकरीद मनाई गई है और साथी साथ पुलिस ने आपर मिठाईयां भी बाटी है पहुंचे हुए तो इस वक्त महां देखिए आपका बतादी कि 370 रटने के बाद पहली बारा आज महां पर एद मनाएं गई बकरीद और ऐसे में श्रीनेकर और राज्या के बागी हिस्सें में लोगों ने मजजिदों में बकरीद की नमाज अताकी और साथी अभी तक कहीं पुलिस ने यापी मिठाई भी बाटी है तो मतलब एक लोगों के जो हमापे तमाम जो स्थानी लोग हैं उनके साथ संबंदों को सुधारने के लिए ऐसे में यहाँ पर पुलिस ने पहल कियो और इस अभी की बात करें तो हमापे इस वक्त लोग सुबह मस्जिद भी गए हमापे नमाज अदा की और इसके बाद अभी पूरे हमापे देखें तो अच्छा इस वक्त हमापे महौल इस वक्त कश्मीर में है जी तो हार का महौल है और साथी साथ शांती बनी हुई है पुलिगाटी में वहीं आगे बढ़ते और बात करते उत्तर प्रदेश की तो सभी बहनों को प्रदेश में सभी बहनों को फ्री में बस में सफर करने का मौकर दिया जाएगा तो ऐसे में उसके बाद योगी सरकार ने को रेक्शन लिया है आज बकरीद है आज के दिन 24 घंटे बिजली उपलब रहेगी साथ ही रक्षा बंदन मारे दिन भी 24 घंटे लग स्वागत कर रहे हैं वहीं आगे बड़ते और बात करते हर्याना की तो बबीकिता फोगाट जो की खेल दुनिया के एक नामीर सितारी है सितारा है और उन्होंने यहां पर अब सियासत की दुनिया में कदम रख चुका है और उन्होंने भाजपा में वो शामिल हो चुक चिनाओं पर असर पड़ेगा वो एक देखने वाली बात होगी लेकिन आपको बता दे कि फोगाट ने गोल्ड कोस्ट में हुए 21 रास्ट मंडल खेलों में रजट पतक जीर करदेश को मतलब यहां पर काफी गौर्ण वान्वित महसूस कराया तो साथ ही आपको बता दे कि जिस तरह से लगातार जो 370 को लेकर जो तमाम बाते सामने आई थी ऐसे में उन्होंने इस परस्ट किया कि 370 को हटाने का जो फैसला लिया प्रधामंतिर नरिंतरमोदी ने उसका उन्होंने स्वागत किया साथ ही उनके पिता भी जोरा मौझूद है मीडिया प्रेस कॉन्फ जिस तरह से लहां पर जो रैसलर को शामिल किया क्या कुछ असर होगा बागी पार्टियां क्या कुछ करेंगी इसके बाद वो एक दिल्चस्प पैंट होगा अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं उत्राखन की जिस तरीके से प्रदेश में मौनसून जो है वो इतना सक्री है उसके बाद भारी बारिश महाँ पर हो रही है और उसके बाद ही अगर देखा जाए तो चमोली में जो हाईवे है वो उस पर एक पहाड़ी गिर गई है पहाड़ी गिरने से सड़क बंद हो चुकी है लोगों को बहुत जादा परिशानी का वहाँ सामना करना पड़ रहा है पूरे उत्राखन की बात करें तो अलग-अलग तस्वीर इस वक्स सामने आ रही है कहीं पर बिल्डिंग गर ही है और कहीं पर लोग जो है नदी में फस तो यह नहीं पर इस वक्त यात्रा को रोक दिया गया और आपको बता दे कि चमवली में रविवार रात से सुमवा सुबा तक आज सुबा तक लगातार महा बारिश होई और इसकी वज़ासे कई जगा मलवा सड़क पर आ गया और इसकी वज़ासे बदरिनात और हेमकुंड यात्रा को रोक जागया और तीडर यात्रा की बात करें तो जगा जगा इस पर हाइवे खुलने का सभी तमाम यात्रा इंतजार करें और जिल्य में भूसकलन की वज़ा से चौदा जो रास्ते हैं चौदा मार्ग हैं वो बंद हो चुके हैं तो रिश्ची केश गंगोतरी ह आइवे पर यात्रा इस वक्त सामानने रूप से चल रहा है महीं केदना आइवे जारी है लेकिन पूरे अगर प्रदेश की अब बात करेंगे तो तस्वीर काफी इस वक्त डरावनी तस्वीर है भ्यावे तस्वीर है और प्रिशासन को लगातार मौसम विवाग अलट कर र श्री गुरु रविदास जी का जो प्राचीन मंदिर है उसे तोड़ने का जो आदेश दिया गया था उसके बाद 13 अगस्त को यानि कि कल पंजाब बंद का एलान किया गया है तो उसी पर कैप्टान अमरंदर सिंग ने पीम मोधी को दखल देनी की अपील की है कि वो इस माम में थोड़ी सी दखल देगे सुपरम कोड की आदेश के बाद नई दली में तुगलकाबाद में श्री गुरु रविदास का प्राचीन मंदिय तोड़ने का मामला पंजाब में एक इस वक्त बड़ा मुद्दा बना हुआ है और ऐसे में इसको लेकर जालंदर का पूर्थल पटियाला, फतैगड, फतैगड, रोपड, फिरोजपूर और कई जिलों में यहाँ पे दूसरे दिन भी प्रदशन हुआ और इसको देखते हुए यहाँ पर गुरु रविदास जैन्दी समारो समीती ने 13 अगस को पंजाब में बंद का एलान किया है जिसकी वज़े से यह करने की बात भी कहिए और कैप्टन अमरिंदर ने समधाय को वित्तर और कानोनी मदद कराने का भरोसा भी दिया है यहाँ और ताकि इस मामले को आगे ले जाने में परिशानी ना हो अब देखिए सरकार यहाँ पे केंद्र सरकार से अब मुलाकात करेंगे क्या कुछ केंद् तो 15 अगस्पर प्रदेश में पहली बार सरेंडर महिला नकसली जो है वो परेड करती हुई नजर आएंगी बलकुल देखिए यह एक बहुत पॉजिटिव एक कदम है और जिस तरह से यहाँ पे जो जिन महिलाओं नकसली महिलाओं सरेंडर किया क्योंकि तो यह अच्छा ए तो यहाँ पर इस वक्त यह एक बहुत अच्छा एक पॉइंट है और इसके यहाँ पर आपको बताने कि इसके लिए रिहार्सल भी लगवक पूरी होने को है और नकसली उन्हें से अज़ाद होने के बाद पहले बाद देश की अज़ादी के जश्न के परेड में शामिल हो उस पर अगर उसकी बात की जाए तो वहाँ पर अंतिम सोमवार में सावन के समा के जो अंतिम सोमवार है उस पर चार रूप में महाकाल दर्शन देने वाले है और भसमारती वहाँ पर की गई है और भसमारती पर बहुत बड़ी संख्या में जो वहाँ पर भीड उमर कराई ह बलकुल देखिए आज सावन का आखरी सोमवार है और ऐसे में दोपहर को चार बज़े निकलने वाली सवारी में बाबा अपने भक्तों को चार रूपों में दर्शन देंगे तो इस वक्त वहां की अगर बात करें उच्चेन की तो जो भक्ती में महाहौल इस वक्त नजर आ र दर्शन की और यहां पर इस वक्त जिस तरह से जो आज शाम को चार बुझे जब बाबा अपने चार रूपों में दर्शन देंगे तो वहां पर सुरक्षा रवस्ता एक बहुत बड़ी चनौती प्रिशासने के सामने लेकिन इस वक्त दों सबको देखते हुए यहां पर प तरह करीब नौ वजे डीजय ग़ाने को लेकर दो पक्षों में कास दूने के बाद मारडी एंसी देखते हैं पूरे चेतर की बात करें तो पुलिस इस वक्त तनात कर दी गई है वहीं आगे बढ़ते और बात करते हैं जार्खन की तो गड़वा में एक ही परिवार के चार लोगों के शव मिलने से इस वक्त महां पर पूरी संसनी फैल रखी है बल्कुल देखे यहां पर इस वक्त इस घटना के बात से पूरे अलाके में देश्चत का माहल बना हुआ जार्खन के सुदूर वर्ती जिला गड़वा महां पर एक ही परिवार के चार लोगों के शव मिलने से इस वक्त संसनी फैली हुई है और ऐसे में आपको बताया जा रह जहां पर रक्सी गाओं का यह मामला है और गाओं के हर्ठला टोला में रहने वाले शुखकुमार के बारे में बता जा रहे है कि वो बिमारी की वज़ा से मांसिक रूप से परिशान था और इसी के लिए लाज के लिए उसके पास परियापट पैसे नहीं थे जिसकी वज़ कर दिए उसके बाद उसने खुद को फास्थी लगा ली, हाला कि जैसे ही इस मामले की जानकर्य पूलीक तक पहुंचती है, तो सूचना मिलते है, पुलीस हटा लथ ध्छला पहुंची और मामले की जांश चुरू कर दी, पुलीस का कहना है कि जांश पूरी होने के बाद इस म पूरी तहकीकात कर रही है वहीं आगे बढ़ते और बात करते राजस्थान की तो 370 पर भाजपा को जबरदस समर्थन मिला है जिस तरीके से जमु कश्मीर से 370 हटाया गया है उसके बाद भाजपा को यहां पर जमकर समर्थन मिला है और फैसले के बाद से ही बाद से हर रोज तो दो लाख से जादा लोग वहाँ पर सदस्था ले रहे हैं फूरकर जिस तरीके से अभी हमने हर्याना की बात करी थी कि धारा 370 हटने के बाद गीता फोगाट ने वहाँ पर सदस्था ली है उसी तरीके से अब यहां पर राजस्तान से भी यह बात सामने आ रही ही कि 2 ल लोग वहाँ पर सदस्यता ले चुके हैं बल्कुल देखिए जिस तरह से लगातार बीजेपी पूरे भारत में सदस्यता ब्यान चला रही है और ऐसे में तमाम लोगों को अपने साथ जोट रही है और आसे में राधस्तान में दो लाग लोगों ने जो सदस्यता ली है बीजे भले जो तरीका सरकार ने उन्यों उसको लेकर सवाल खड़े कि हूँ लेकिन राधस्तान में इसका बीजेपी राधस्तान में जो लोग हैं सवातट कर हे और तो यहां पर चार्जन प्रदेश्बाट्र लोगों ली हैं और सेथा लियांग में प्रदेश बाजपा की सरह से लिए। नएलोगों को जोड़ा जाठा तो ब्लुट्र सबलता गे रूप में इसको महां की लएक ही इसको शबलता गे रूप में देख रही है धनेवाद भूकुत तो यह थी ग्यारा राज्यो की ग्यारा बड़ी खबर ए Why I इसी तरीके की और खबरों के लिए जुड़े रहे हमारे साथ देखते रहिए न्यूज और डाउनलोड करिए हमारा आप